कुल भूशन जी मैं आप सही करना चाहूंगी क्योंकि आप तमाम जो स्कूल मैनेजमेंट हैं, स्कूल प्रिश्वासन हैं, उसका प्रतिनी धित्व कर रही हैं, सुप्रियम कोट का ये जो आदेश है, नर्देश है कि स्कूलों को 15 प्रतिशत की जो फीस है, उसमे का टौती कर रहे हैं, आज भी स्वागत करते हैं, लेकिन थोड़ा सा देरी से आया, क्योंकि बहुत देर से इसकी प्रतिक्षा थी, और नया शेशन भी जो है, वो नौर्थ में लगबग जो है, स्कूल छुटियों में चले गए हैं, अपरिल से शेशन स्टार्ट होता था, तो कोट में यह पहा है, पिछले साल की फीस ले सकते हैं, लेकिन साथ कुझी यह कह दिया, कि अगर आप फीस नहीं कोई प्रतिक्ष देता, तो उसके आप दिशार करेंगे, उसका रिजल्स नहीं रोकेंगे, तो इसमें एक अभी भी जो है, अगर पूरे देश के सेनेरियों को आप दो क्योंकि सुप्रीम कूप का फैसला पूरे देश पे लागू होता है, पूरे देश जो है, इस फैसले का इंतिजार कर रहा था, तो उससे एक संदेश यह जाता है, कि अभी भी बहुत सारी क्लैरिटिस नहीं, जो आप स्कूलों को सिरफ हम एक नजरिये से देखते हैं, कि ए पिछले शेक्टिस्टर से से भी पिछले शेक्टिस्टर था, पच्चेस से तीस चालिस प्रतिशत अभी भी जो फीस है, वो रसीव नहीं हुई है, और नए सेतर की जो 85% फीस भी कई जा दी, तो वहां भी उसको सुनिश्चित नहीं किया गया, उसके लिए ये क्लैरिटी नहीं है, ना सरकारी स्तर पे, ना कोड की स्तर पे, कि उन स्कूलों को फीस अगर नहीं मिलेगी, तो किस परकार उनको फीस मिल सकती है, और कैसे वो अपनी मैनेजमेंट को चला सकते हैं, कैसे टीचर्स को सेलेरी दे सकते हैं, हर विक्ती जो है, सिर्फ इसको फीस के साथ जो वारे में ना किसी ने कभी चफ्छा कि है, ना कोड़े से कुई कौई विस्तिथ फैसला आया है कि अगर Mart talking नहीं देता है तो के तो तो उसका नाम नहीं कटना चाहिए उसका किसी भी तरीके से प्रमोशन नहीं रुपना चाहिए तो अभी है इस फैसले से जो रियल समस्या है उसका सल्यूशन होना जो है वो संभवसान नहीं लग रहा है